Hello friends, welcome to Student Pedia. आपका स्वागत है दोस्तों मेरे चैनल में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी यूनिवर्सिटी के बारे में। ठीक है, कैसा यूनिवर्सिटी है, पढ़ाई कैसी होती है, क्योंकि आप जब किसी कॉलेज में एडमिशन लेने जाते हैं तो आपके मन में एक सवाल होता है कि यूनिवर्सिटी कैसी है। ठीक है, इसमें आप काफ़ी सारी चीज़ों को देखते हैं, यूनिवर्सिटी की बिल्डिंग इंफ्रास्ट्रक्चर आप देखते हैं, कैसी पढ़ाई होती है, पर सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ होता है क्वालिटी ऑफ एजुकेशन, कैसी एजुकेशन प्रोवाइड की जाती है, आपको यहाँ जो है बेनिफिट होगा कि नहीं इस कॉलेज से, आप कितना यहाँ जो है अच्छे से पढ़ाई कर पाएंगे, ये काफ़ी डिपेंड करता है। और मैं बतला दूँ, सबसे पहले Student Pedia में आपको जो है सबकी रिव्यू मिल जाएगी, किस तरह का कॉलेज है, क्या है, ठीक है। और मैं बहुत जल्द जो है आप जितने में टॉप में देख रहे होंगे, ठीक है, सबको कवर कर दूंगा जितने भी कॉलेजेस है। और मैंने वेरियस कॉलेजेस और यूनिवर्सिटी को कवर भी किया है, आपको बतलाया है किस में एडमिशन लेने सही रहेगा और किस में नहीं, ठीक है। आप काफ़ी सारे वीडियो दे सकते हैं Student Pedia में, बस आपको सर्च करना है। और मैं बतला दूं, जिस पे मैं वीडियो बनाता हूं उस पर काफ़ी डिटेल्स आपको प्रोवाइड करता हूं, जितने जो है वेरियस कोर्सेज, उसकी फ़ी वगैरह, और जो है छोटे छोटी बातों को भी ध्यान में रखता हूं, और आपके जो कमेंट्स रहते हैं उसे भी ध्यान में रखता हूं, और मैं उसके बेसिस पे वीडियो बनाता हूं। तो इस वीडियो को पूरा देखिए अगर आपको एक अंडरस्टैंडिंग चाहिए किस तरह की एजुकेशन यहाँ प्रोवाइड की जाती है, ठीक है। तो चलिए एक ओवरव्यू देख लेते हैं सबसे पहले विकीपीडिया पे, उसके बाद आपको दिखाएंगे कोर्स एडमिशन। तो यहाँ पर देखिए डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी जो है, यहाँ आप देखेंगे तो 2017 में जो है इसकी इस्टेब्लिशमेंट हुई एज ए यूनिवर्सिटी, ठीक है। पहले कौन से नाम से जाना जाता था, Ranchi College से। काफ़ी लोग कंफ्यूज होते हैं अभी भी Ranchi College रांची यूनिवर्सिटी में। तो देखिए रांची जो है, रांची यूनिवर्सिटी वो एग्जिस्ट कर रही अभी भी है, ठीक है। उसके अंडर में वेरियस कॉलेजेस आपको दिख जाएंगे, कहाँ, रांची और लोहरदगा एरिया में आपको वेरियस उसके जितने भी कॉलेजेस हैं सब उसी के अंडर में आएंगे। पर डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी Ranchi College के नाम से जाना जाता था, और इसे जो है अंडर बीजेपी गवर्नमेंट इसके नाम को चेंज कर दी गई। यहाँ पर डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी जो उनके लीडर थे, ठीक है, उसके नाम से चेंज करके 2017 में यहाँ पर यूनिवर्सिटी कर दिया गया। और ये जो यूनिवर्सिटी आती है ये स्टेट के अंदर आती है, ठीक है। इसके अंदर भी वेरियस कॉलेजेस की बात की जा रही, पर अभी जो है उतने कॉलेजेस है नहीं इसके अंदर में, और सिर्फ ये अभी जो है इस्टेब्लिश किया गया है, ये अपने अंडर में नहीं लिया है किसी कॉलेज कॉलेज को, ठीक है। तो देखिए एक यूनिवर्सिटी की जो है बहुत सारी खास बातें होती हैं जो उनमें जो यूनिक होता है, ठीक है। पर स्टेट यूनिवर्सिटी से जब स्टेट कॉलेज से आप जो स्टेट यूनिवर्सिटी में कन्वर्ट करेंगे तो वो आपको जो है फैसिलिटी आप वहाँ पर नहीं प्रोवाइड कर पाएंगे। पर चार साल में यहाँ पर मैं बतला दूँ, काफ़ी लंबा वक्त हुआ नहीं है, चार साल में फिर भी यहाँ काफ़ी इंप्रूव आपको देखने को मिलेगा। और मैं बतला दूँ यहाँ पर क्वालिटी ऑफ एजुकेशन जो है एक एवरेज है, ठीक है, उतनी आपको हाई भी नहीं मिलेगी, उतनी लो भी नहीं मिलेगी। पर मैं बतला दूँ ये एवरेज होने का कारण ये भी है कि आपको किसी किसी फैकल्टी में देखने को मिलेगा जो है बहुत अच्छी क्वालिटी ऑफ एजुकेशन, किसी में थोड़ा लो, ठीक है। ये क्यों होता है, क्योंकि डिपार्टमेंट काफ़ी ज़्यादा यहाँ डिपेंड करता है, डिपार्टमेंट कैसा है आपका। डिपार्टमेंट अगर आपका अच्छा है तो आपको जो है एजुकेशन जो है काफ़ी अच्छा वहाँ पर मिलने वाला है, माहौल एक अच्छा मिलता है, जो होते हैं स्टूडेंट अच्छे आते हैं, ठीक है, टीचर्स अच्छे होते हैं, प्रोफेसर अच्छे होते हैं, तो काफ़ी डिपेंड करता है। तो कौन कौन से डिपार्टमेंट है उस पर जो है मैं अभी बात नहीं करूँगा किसी को, ठीक है।
इस पर मैं जो है सेपरेट वीडियो बना दूंगा, डिपार्टमेंट वाइज कौन सी अच्छी है कौन सी बुरी है। पर मैं बतला दूँ जो है ये इंप्रूविंग रेट पे से आगे बढ़ रहा है और इम्प्रूव कर रहा है। जो है इसमें आप एडमिशन लेते हैं तो आपको जो है यहाँ पर जो है एजुकेशन की क्वालिटी मिल जाएगी ठीक ठाक, ठीक है, ठीक ठाक नहीं एवरेज मिलेगी। और आप जो एक्सेप्ट करते हैं एक सेंट्रल यूनिवर्सिटी से, एक जो है जो यूनिवर्सिटीज़ आपको बाहर देखने को मिलेगा, बाहर के जो टॉप यूनिवर्सिटीज़ है उस तरह का आपको यहाँ पर जो है नहीं देखने को मिलता। पर जो बतला दूँ अगर आप यहाँ पर एडमिशन लेते हैं तो आपको जो है अच्छी खासी यहाँ पर जो है फैसिलिटीज़ मिल जाएंगे, ठीक है, आपको एक अच्छा माहौल मिल जाएगा। और चलिए बात कर लेते हैं कुछ और सी बातें, जैसे यहाँ पर कोर्सेज और एडमिशन। तो यहाँ पर वेरियस आपको कोर्सेज मिल जाएंगे, ठीक है। और कोर्सेज देखिए इंक्रीज धीरे धीरे करती है, बहुत सारे आपको जो कोर्सेज अभी नहीं दिख रहे हैं हो सकता है यहाँ पर आ जाए। Arts, humanity, social science, commerce, यहाँ पर जो है आईटी वगैरह की भी है, education, engineering and architect, hospital and tourism, law, management and business administration, medium, mass communication and journalism, और यहाँ पर मेडिसिन, अलाइड साइंस भी है और साइंस की भी फैकल्टीज़ आपको देखने को मिल जाएंगी। वेरियस अभी और भी फैकल्टी बनना स्टार्ट होंगी, पर यहाँ पर जो है आप देख सकते हैं इतने स्ट्रीम से यहाँ पर एडमिशन लिया जा रहा है, ठीक है, और यहाँ पर आपको मिल रहा है। इसमें जो है आप अंदर जाएंगे तो और भी आपको सब्जेक्ट मिलेगा, ठीक है, इसमें काफ़ी सारे जो है आपको सब्जेक्ट मिल जाएंगे। पर यहाँ पर जो है उनको डिस्कस करते करते काफ़ी लंबी वीडियो बन जाएगी, इसलिए एक आप आइडिया बस ले लीजिए कि कौन कौन से यहाँ पर जो है आपको प्रोवाइड किए जाते हैं, ठीक है, जिससे आप समझ जाए क्या क्या आपको यहाँ पर मिल रहा है। वोकेशनल कोर्सेज कौन कौन से हैं, देखिए यहाँ पर वोकेशनल कोर्सेज भी प्रोवाइड किए जाते हैं, नॉर्मल जनरल कोर्सेज भी प्रोवाइड किए जाते हैं, हायर जो है आपके कोर्सेज वो भी प्रोवाइड किए जाते हैं। और मैं बतला दूँ ये खुद में एक बड़ी बात है जो है चार साल में इतना इंप्रूव करना, और जो है इस पर कोर्सेज ऐड होते जाएंगे आगे भी। अगर आप एडमिशन यहाँ पर मिल रहा है आपको तो आप जो है यहाँ पर श्योर एडमिशन के लिए चले जाइए, आपको यहाँ पर कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है, ठीक है। कुछ डिपार्टमेंट जो है यहाँ पर जो है अभी भी उतने अच्छे नहीं है, उतने हाई लेवल पर नहीं है, पर काफ़ी है जो है अच्छा यहाँ पर रिजल्ट मिल रहा है इसका, ठीक है। तो आप यहाँ पर एडमिशन श्योर ले सकते हैं, आपको कोई यहाँ प्रॉब्लम नहीं होगी अगर आप यहाँ पर जो है आपकी आ जाती है कटऑफ में, ठीक है, मार्क्स वगैरह। तो ये आपको बस ध्यान में रखना है। और मैं बतला दूँ इसके जो है पूरे डिटेल्स मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा, फ़ी वगैरह, फैकल्टी वगैरह, कोर्सेज कितने प्रोवाइड होते हैं, सब कुछ आपको मैं बतला दूंगा। कनेक्ट रहिए Student Pedia से। Thanks for watching, best of luck.